Finally हम लोग ने class 8 का syllabus complete कर दिया है, आप हम लोग आ चुके है class 9 में, यह वही class है जिससे कुछ controlling जो है हमारा CBC अपने हाथों में ले लेता है, क्या पढ़ाना है, कितना chapters पढ़ाना है, किते mask का देना है, और NCRT का book ही पढ़ाना है, यह सारा controlling CBC अपने हाथों में ले लेता है, अगर आप चाहो तो इस class से अपने हिसाब से sidebook भी choose कर सकते हो, क्योंकि syllabus NCRT का बहुत कम दिखा जाजेता है, तो इस class में हम लोग साइन्स के syllabus में क्या-क्या पढ़ना है, किते-किते mask का exam होगा, किस तरीके का इसवार का system रहेगा, सब कुछ इस वीडियो में तुम्हें ल जैसा कि मैंने प्रोमिस किया है कि इस वीडियो में तुम्हें examination का pattern और दूसरा syllabus का बारे में discussion करने वाला हूँ, तो देखते हैं हम लोग क्या-क्या syllabus है, इस बार का सबसे पहले देखते हैं कि क्या exam का pattern रहेगा, इस बार दो exams नहीं होने वाला है, need term और final exam का system खतम हो जाए एक exam होगा, जिसको कहांगे annual exam, वो annual exam जो होगा, 9 class के ending में होगा, 80 marks से exam होगा, और internal assessment periodic test जो पहले होता था, वो होता ही रहेगा, वो periodic test बगेरा जो होगा, वो 20 marks सा होगा, और final exam हमारा annual जो होगा, वो 80 marks का होगा, अगर annual exam और internal exam को दोनों का add कर दिये जाएगा, तो total 100 marks का त हमारा periodic test होगा, वो भी बढ़ा अलगतर ही केस होने बाला है, total तुमसे 3 periodic test लिये जाएगा, 3 periodic test, तो 3 periodic test में कैसे कैसे लिये जाएगा, मान लोग 2 को periodic test में दे दिया, एक periodic test में मैं किसी साधी भी आहमें attend करने चला गया, छूट जागा एक periodic test, तो 2 periodic test का तुम्हारा इसमें add करती जाएगा, मान लोग को एक बच्चा है, जिसमें 3 periodic test दे दिया, periodic test 1, periodic test 2, periodic test 3, पर periodic test 2 में उसने marks अच्छा नहीं लाया, normal ही marks है, तो periodic test 1 और 3 का marks तुम्हारा add कर दिये जाएगा, एक जिसमें number ज्यादा आएगा, उनहीं 2 का marks तुम्हारा internal assessment करूप में add कर जाएगा, हन तुम्हों यह जानते हैं कि physics, chemistry और biology में क्या क्या कुछ पढ़ना है, और यह EBS वाला क्या कुछ portion है, देखो physics का syllabus जो थोड़ा सा बड़ा इस वार रखा गया है, और ज्यादा रखा गया है, ज्यादा in the sense कुछ भी नहीं इस वार delete किया है, सब पढ़ जाना है, ज्यादा त सिर्फ एक ही chapter पढ़ना है, वो है six maths का, एक और chapter है जो तुम्हारे book में दिया हुआ होगा, वो पढ़ना भी है, जो कि natural resource, पर वो exam में नहीं पूछा जाएगा, वो सिर्फ पढ़ाए जाएगा, सौक के लिए, तो यह देखो, अब क्या है, physics में total हम लोगो को छोड़ चेप होगे तो fourth number मिलेगा, CBSC न अपने syllabus में third number पर रखा है, next मिलेगा तुम्हें gravitation से, लेकिन यह gravitation जो है, दो पार्ट में अलग अलग दिया रहता है, पुरा का पूरा chapter ही दो पार्ट में रहता है, पहला gravitation और दूसरा flotation, और next है हमारा last chapter sound, इस वार physics का यह total 6 chapter से 27 marks से तुम यह हमारा physics तो ज्यादा से ले, बस लंबा है, chemistry में क्या क्या पढ़ना है, chemistry में तुम्हें total 4 chapter से पढ़ना है, first matter in our surrounding, जो कि matter नाम से देखे, दूसरा होगा nature of matter, जो कि book में अगर ढूंड़ोगे तो is matter around us pure नाम से मिलेगा, third one होगा atom, और fourth one होगा structure of atom, total add करके 25 marks exam में तुम स पूछा जागा, तीसरा देखते हैं हम लोग, biology, biology में दो ही chapter है, देखने में छोटा है, पर अंदर पढ़ने जब जाओगे तो लंबालमा topics मिलेगा, इन दोनों से 22 marks से पूछा जागा, last है हमारा EBS, EBS में कौन से है, food production सिरफ पढ़ना है, food production जो है, actually में EBS वाला अलग से क हमारे class में नहीं पढ़ाने आएगा, वो EBS होगा, biology के अंदर add करके, biology के teacher से ही पढ़वाया जाएगा, तो ये जो है, total हमारा पूरा का, पूरा marking scheme हो गया, total science का syllabus हो गया, अगर आप चाहते हो, कि मैं class 9 में कौन से book select करके पढ़ूं, क्योंकि इस बार independence अपने हाथ में, school के ही साब से book purchase नहीं करना, book सिरफ purchase करना है कौन सा, NCRT वाला, तो अगर आप चाहते हो कि कौन सा book में purchase करूं, तो उपर i button में मैंने एक link देख दिया है, उस वीडियो को जाके ध्यान से देखना है, इस वीडियो में इतना ही, मिलते अगले वीडियो में, तब तक के लिए बा बाइ बाइ